दोस्तों आज का वीडियो बहुत ही खास से उन फार्मरों के लिए जो अपना नया पोटी फार्म सुरू करना चाहरे हैं दोस्तों आज हम बात करेंगे दोस्तों मुर्गे पालन पर किस तरह से हमारा खर्च होता है और किस तरह से फायदा होता है दोस्तों अभी का जो चिक्स का रेट है अगर आप 200 चिक्स लेते हैं तो आपको 6,000 रुपे खर्च करने पढ़ेंगे दोस्तों आपके जो City Dealer होते हैं वो अगर आप उनसे 100 चिक्स लेते हैं तो दो चिक्स फिरी मिलते हैं इस तरह से 200 चिक्स पे आपको 4 चिक्स फिरी मिलते हैं तो 200 चिक्स का जो प्राइस है वो है 6,000 रुपे अब हम फीड की बात करते हैं दोस्तों अभी जो फीड का रेट है वो काफी महंगा है इस तरह से अगर हम देखें तो एक जो मुर्गा होता है वो 35 से 40 दिनों में 3 किलो से 3 किलो 200 गरान तक फीड खाता है अब हम 200 मुर्गों पर खर्च होने वाले फीड के दाम की बात करते हैं तो दोस्तों 200 मुर्गों पर हमें 6 कुंटल 50 किलो फीड की जरूरत पड़ेगी इस तरह से अगर हम इसका प्राइस देखें तो प्राइस आता है फीड का 24,700 रुपे अब हम 24,700 रुपे में चिक्स का रेट ऐड करते हैं दोस्तों हमारा जो चिक्स का प्राइस था वो था 6,000 रुपे और फीड का जो प्राइस था वो था 24,700 रुपे अब हम दोनों को जोडते हैं, तो इस तरह से दोस्तों हमारा बनता है 30,700 रुपे, अब हम इस पर दवाओं के खर्च को निकालते हैं, तो इसमें हम दवाओं के खर्च को जोडते हैं, दोस्तों 30,700 में 1000 की दवा हम आइड करते हैं, तो ये हमारा बनता है 31,700 रुपे, इस पर हम लीटर के खर्च को भी ऐड़ करते हैं दोस्तों 200 बर्ड के लिए करीब हमें 100 रुपे की लीटर की जरूरत पड़ती है तो ये हमारा बनता है 31,800 रुपे दोस्तों ये हमारा टूटल खर्चाता है 35-40 दिनों में 31,800 रुपे दोस्तों 35-40 दिनों में जो हमारा बर्ड होता है वो 2 किलो प्लस बाड़ी बेट देता है इस तरह से हम अगर इसमें 10 मोटैल्टी को निकालते हैं तो 204 बर्ड में हमारे 194 मुर्गे बसते हैं दोस्तों 194 मुर्गे का 2 किलो बाड़ी बेट के हिसाब से हमारा जो माल बनता है वो 3 कुंटल 88 किलो 3 कुंटल 88 किलो हमारे मुर्गे का वजन होता है अब हम इसे अभी के मंडी के रेट के हिसाब से बेशते हैं तो अभी का जो मंडी का रेट है वो है 110 रुपे का इसके लागत को निकाल देते हैं तो हम 42,680 में 31,800 रुपे निकाल देते हैं तो हमारा जो मुनाफ़ा बनता है वो 10,800 का दोस्तों अगर मंडी का रेट 100 है तो भी जो हमारा मुनाफ़ा बनेगा वो 7,000 से चादे का होगा इस तरह से दोस्तों गर्मियों की सीजन में आप पोटी फा बाथ होती है फार्म की सापसफाइ और जब भी फार्म खाली छोडए तो फार्मो लीन चूने का छिडगवा दोस्तों जब भी फ स्टार्ट करें तो लीटर की गुड़ाई और जो भी पोटी फार्म से जुड़ी जानकारियां हैं उसको बहुत ध्यान में रखने की बात होती है तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा आप कमेंट करके हमें बताईएगा दोस्तों वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजेगा, सेर कीजेगा और चैनल को सस्क्राइब कीजेगा